सामान्य ज्ञान की दुनिया में आप सभी का स्वागत है। आज कई दृष्टिबाधित बच्चे अपने हौसले से एवं ज्ञान के बल पर उच्च पदों पर आसीन हैं। उनकी दृष्टिबाधिता उनके प्रयास में बाधा नहीं है। आपके इसी प्रयास में हम आपके साथ हैं। हमारा उद्देश्य शिक्षा के माध्यम से आपके जीवन को रोशन करना है। सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आज भारत के पर्वतों के बारे में बताने का प्रयास कर रहे हैं। प्रश्न, भारत के उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत है? Options A Aravalli, B Himalaya, C Nilgiri, D Maikal. सही विकल्प है हिमालय। प्रश्न, हिमालय पर्वत का एक मुख्य प्रकार है। ऑप्शंस ए ज्वालामुखी पर्वत का, बी वलित पर्वत का, सी ब्लॉक पर्वत का, डी अवशिष्ट पर्वत का। सही विकल्प है वलित पर्वत का। प्रश्न, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? Options are A Godwin Austen, B Kanchenjunga, C Nanga Parbat, D Nanda Devi. सही विकल्प है गॉडविन आस्टिन। प्रश्न, भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है? Options are A Nanda Devi, B Nanda Parbat, C Kanchenjunga, D Dhaulagiri. सही विकल्प है कंचनजंगा। प्रश्न, भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? Options are A Sahyadri, B Aravalli, C Himalaya, D Satpura. सही विकल्प है हिमालय। प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी हिमालय की पर्वत चोटी असम राज्य में स्थित है? Options are A Nanda Devi, B Namcha Barwa, C Dhaulagiri, D Kanchenjunga. सही विकल्प है नामचा बरवे। प्रश्न, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? Options A Tethys, B Indo Burma, C Shivalik, D Godavari. सही विकल्प है टेथिस। प्रश्न, हिमालय का पाद प्रदेश यानी फुट हिल रीजन्स निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? Options are A trans Himalaya, B महान हिमालय, C Pir Panjal, D Shivalik. सही विकल्प है शिवलिक। प्रश्न, उत्तर उत्तराखंड हिमालय में सर्वोच्च पर्वत शिखर है? A Chaukhamba, B Dhaulagiri, C Nanda Devi, D Trishul. सही विकल्प है नंदा देवी।
प्रश्न, हिमालय में हिम रेखा यानी स्नो लाइन निम्न के बीच होती है। ऑप्शंस आर ए 5400 से 6000 मीटर पूर्व में, बी 4000 से 5800 मीटर पश्चिम में, सी 4500 से 6000 मीटर पूर्व में, डी 4500 से 6000 मीटर पश्चिम में। सही विकल्प है डी 4500 से 6000 मीटर पश्चिम में। प्रश्न, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? Options are A Godwin Austen, B Kanchenjunga, C Nanda Devi, D Nanga Parbat. सही विकल्प है गॉडविन आस्टिन। प्रश्न, काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम क्या है? ऑप्शंस ए केटू श्रेणी, बी कृष्णागिरी, सी सागरमाथा, डी राकापोशी। सही विकल्प है कृष्णागिरी। प्रश्न, हिमालय श्रेणी क्षेत्र में मिलने वाली संकीर्ण तथा अनुदैर्ध्य यानी लंबी घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शंस आर ए दून, बी चोस, सी दुआर, डी मर्ग। सही विकल्प है दून। प्रश्न, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? ऑप्शंस आर ए मर्ग, बी बुग्याल, सी पयार, डी दुआर। सही विकल्प है मर्ग। प्रश्न, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है? Options are A Doon, B Marg, C Chos, D Bugyal एवं पयार। सही विकल्प है बुग्याल एवं पयार। प्रश्न, सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? ऑप्शंस ए पंजाब हिमालय, बी कुमायूं हिमालय, सी नेपाल हिमालय, डी असम हिमालय। सही विकल्प है कुमायूं हिमालय। प्रश्न, काली एवं तिस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? Options are A Punjab Himalaya, B Nepal Himalaya, C Assam Himalaya, D Kumaon Himalaya. सही विकल्प है नेपाल हिमालय।
प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे सागरमाथा के नाम से जाना जाता है? Options are A Kanchenjunga, B Godwin Austen, C Everest, D Namcha Barwa. सही विकल्प है एवरेस्ट। प्रश्न, एडमंड हिलेरी तथा तेनजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई? Options are A 1898, B 1953, C 1957, D 1969। सही विकल्प है 1953। प्रश्न, नंदा देवी चोटी है। ऑप्शंस ए असम हिमालय का भाग, बी कुमायूं हिमालय का भाग, सी नेपाल हिमालय का भाग, डी पंजाब हिमालय का भाग। सही विकल्प है कुमायूं हिमालय का भाग। प्रश्न, हिमालय पर्वत एक श्रेणी आराकानयोमा कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं A Balochistan, B Myanmar, C नेपाल, D Thailand. सही विकल्प है म्यांमार। प्रश्न, कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है। ऑप्शंस आर ए धौलाधर का पीरा पीर पंजाल, बी रणज्योति तथा नाग टिब्बा, सी लद्दाख तथा पीर पंजाल, डी मध्य हिमालय तथा शिवालिक। सही विकल्प है मध्य हिमालय तथा शिवालिक। प्रश्न, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ। Options A Eozoic, B Palaeozoic, C Mesozoic, D Cenozoic. सही विकल्प है सेनेजोइक। प्रश्न, हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? Options A Assam, B उत्तराखंड, C सिक्किम, D Himachal Pradesh. सही विकल्प है सिक्किम। प्रश्न, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? A हिमालय, B Aravalli, C Vindhyachal, D Satpura. सही विकल्प है अरावली। प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? Options A Aravalli, B Satpura, C Ajanta, D Sahyadri. सही विकल्प है अजंता। प्रश्न, भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? A Vindhyachal, B Satpura, C Aravalli, D Nilgiri. सही विकल्प है अरावली। प्रश्न, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? ऑप्शंस ए गुरु शिखर, बी शेर, सी दोदाबेट्टा, डी अमरकंटक। सही विकल्प है गुरु शिखर। प्रश्न, पश्चिमी घाट क्या है? ऑप्शंस एक अवशिष्ट पर्वत, बी एक मोड़दार पर्वत, सी एक भ्रंश कगार, डी एक ज्वालामुखी पर्वत। सही विकल्प है एक भ्रंश कगार। प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? Options are A Satpura, B पश्चिमी घाट, सी पूर्वी घाट, डी अरावली। सही विकल्प है पश्चिमी घाट। प्रश्न, पश्चिमी घाट यानी सह्याद्री की सबसे ऊंची शिखर है कौन सा है? A Dhupgarh, B Doddabetta, C Anamudi, D Guru Shikhar. सही विकल्प है अनामुदी। प्रश्न, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलित स्थल क्या है? ऑप्शंस ए पालनी पहाड़ी, बी नीलगिरी पहाड़ी, सी अनामलाई पहाड़ी, डी शेवराय पहाड़ी। सही विकल्प है नीलगिरी पहाड़ी। प्रश्न, भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियां निम्न में से कौन सी हैं? A Nilgiri, B Cardamom, C Palani, D Annamalai. सही विकल्प है कार्डेमम। प्रश्न, पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? A Pachmarhi, B Mahendragiri, C Doddabetta, D Anamudi. सही विकल्प है महेंद्रगिरी। प्रश्न, कार्डिमम पहाड़ी कहाँ अब स्थित है? ऑप्शंस ए जम्मू कश्मीर, B Himachal Pradesh, C Kerala, D Maharashtra. सही विकल्प है केरल। प्रश्न, गिरनार पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? Options A Bihar, B Gujarat, C Karnataka, D Rajasthan. सही विकल्प है बिहार। प्रश्न, गारो, खासी और जैंतिया पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? Options are A Meghalaya, B Manipur, C Tripura, D Assam. सही विकल्प है मेघालय। प्रश्न, दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? A Anamudi, B Doddabetta, C Mahabaleshwar, D Mahendragiri. सही विकल्प है अनामुदी। प्रश्न, भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाली तीन पर्वत श्रेणियां हैं। ए खासी पटकोई तथा अराकान्योमा, बी अल्टाई पर्वत श्रृंखला, C great dividing range, D इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प है ए खासी, पटकोई तथा अराकान योमा। प्रश्न, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी। Options A Dhupgarh, B Pachmarhi, C Parasnath, D Mahabaleshwar. सही विकल्प है पारसनाथ। प्रश्न, पाट भूमि पाई जाती है। ए दंडकारण्य में, बी छोटा नागपुर में, सी विदर्भ में, डी विंध्य उच्च भूमि में। सही विकल्प है छोटा नागपुर में। प्रश्न, छोटा नागपुर पठार। ऑप्शंस ए अग्र गंभीर है, बी एक गर्त है, सी एक पदस्थली है, डी एक संप्राय भूमि है। सही विकल्प है एक संप्राय भूमि है। प्रश्न, सबसे बड़ा हिमनद निम्न में से कौन सा है? A Kanchenjunga, B Rundle, C Gangotri, D Kedarnath. सही विकल्प है रुंडन। प्रश्न, हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? सही विकल्प है 8848 मीटर यानी 8848 मीटर। प्रश्न, कोडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? Options A Palani, B Nilgiri, C Vindhyachal, D Aravalli. सही विकल्प है पालनी। प्रश्न, गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में स्थित है? Options A Rajasthan, B Gujarat, C Madhya Pradesh, D Maharashtra. सही विकल्प है राजस्थान। प्रश्न, शेवराय पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? Options A Andhra Pradesh, B Karnataka, C Kerala, D Tamil Nadu. सही विकल्प है तमिलनाडु। प्रश्न, जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं? ऑप्शंस ए अनामलाई पहाड़ियां, बी कार्डमम पहाड़ियां, सी नीलगिरी पहाड़ियां, डी शेवराय पहाड़ियां। सही विकल्प है नीलगिरी पहाड़ियां। प्रश्न, नर्मदा एवं तापी नदियों के मध्य स्थित है। ऑप्शंस विंध्य पर्वत, बी सतपुड़ा पहाड़ियां, सी राजमहल पहाड़ियां, डी अरावली पहाड़ियां। सही विकल्प है सतपुड़ा पहाड़ियां।
प्रश्न, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? Options A Saddle Peak, B Mount Thuillier, C Mount Diavallo, D Mount Koel. Right choice Saddle Peak. भारत के प्रमुख पर्वतीय दर्रे। प्रश्न, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? Options A Khyber, B Bolan, C Karakoram, D Shipki. सही विकल्प है खैबर। प्रश्न, खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? ऑप्शंस ए तिब्बत और सिक्किम के बीच, बी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच, सी चीन और अरुणाचल प्रदेश के बीच, डी हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बीच। सही विकल्प है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। प्रश्न, जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को दिया गया है? ऑप्शंस ए पीर पंजाल दर्रा, बी बुंदेल पीर दर्रा, सी बनिहाल दर्रा, डी शिपकी ला दर्रा। सही विकल्प है बनिहाल दर्रा। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिम घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? ऑप्शंस ए थाल घाट, बी भोर घाट, सी पाल घाट, डी पीपली घाट। सही विकल्प है पीपली घाट पश्चिम घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है। प्रश्न, पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? ऑप्शंस ए पश्चिमी घाट, बी पूर्वी घाट, सी विंध्याचल श्रेणी, डी अरावली। सही विकल्प है अरावली। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय दर्रा लेह को श्रीनगर से जोड़ता है? Options A Bomdila, B Karakoram, C Lipulekh, D Zojila. सही विकल्प है जोजिला। प्रश्न, पाल घाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? Options A Kerala Tamil Nadu, B Karnataka Tamil Nadu, C Andhra Pradesh Tamil Nadu, D Karnataka और केरल। सही विकल्प है केरल और तमिलनाडु। प्रश्न, तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? ऑप्शंस ए चीन, B Myanmar, C नेपाल, D भूटान। सही विकल्प है म्यांमार। प्रश्न, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस ए उत्तराखंड, B Himachal Pradesh, C सिक्किम, D Manipur. सही विकल्प है सिक्किम। प्रश्न, बोमडिला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? Options A सिक्किम, B Manipur, C उत्तराखंड, D अरुणाचल Pradesh. सही विकल्प है अरुणाचल प्रदेश। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? ऑप्शंस ए माना दर्रा एवं नीति दर्रा, बी नाथुला एवं जेलेला दर्रा, सी शिपली का एवं याज्ञपा दर्रा, डी बुर्जिल एवं जोजिला दर्रा। सही विकल्प है नाथुला एवं जेलेपला दर्रा। प्रश्न, जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? Options A Zojila, B Burzil, C Banihal, D Pir Panjal. सही विकल्प है बनिहाल। प्रश्न, किस पर्वत दर्रे से होकर भारतीय तीर्थयात्री मानसरोवर झील तथा कैलाश पर्वतीय घाटी के दर्शन हेतु जाते हैं? Options A Shipli La, B Baralacha, C Mana, D Nathula. सही विकल्प है माना। प्रश्न, निम्नलिखित दर्रों में से कौन सा सतलज घाटी में पड़ता है? A Nathula, B Jelepla, C Shipli Shipki La, D Shor Banthanga. सही विकल्प है शिपकी ला। प्रश्न, खैबर दर्रा कहाँ है? ऑप्शंस ए भूटान, B Bangladesh, C Bharat, D Pakistan. सही विकल्प है पाकिस्तान। प्रश्न, खैबर दर्रे में से कौन से दो देश जुड़े हैं? ऑप्शंस ए भारत और पाकिस्तान, बी भारत और अफगानिस्तान, सी अफगानिस्तान और पाकिस्तान, डी अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान। सही विकल्प है अफगानिस्तान और पाकिस्तान। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है? A Barala, B Panchala, C Shipki La, D Jelepla. सही विकल्प है जेलेपला। प्रश्न, बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस ए उत्तराखंड, B जम्मू कश्मीर, C सिक्किम, D Himachal Pradesh. सही विकल्प है जम्मू कश्मीर। प्रश्न, वर्ष 2006 के लगभग मध्य में निम्नलिखित हिमालय दर्रों में से कौन सा एक भारत और चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए पुनः खोला गया? A Changla, B Jarala, C Nathula, D Shipki La. सही विकल्प है नाथुला।